नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल first investment पे and I am your mentor Shivansh Bhasin. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि निफ्टी बैंक निफ्टी में एक्सपायरी जो कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च को इस मंथ की एक्सपायरी है, उस पर हमें किस तरीके से ऑप्शन स्ट्रैटेजीज पे वर्क करना चाहिए। एंड गाइस, मैंने बहुत ज़्यादातर लोगों को देखा है कि सर हम ऑप्शन को बाय तो कर सकते हैं, हम नेकेड कॉल या पुट ऑप्शन को बाय करके अपना डिसीजन ले सकते हैं, बट वहां पर हम लोग जनरली देखते हैं कि टाइम डिके की वजह से हमें लॉसेस हो जाते हैं और अगर मार्केट न्यूट्रल रह जाती है तो भी हमें लॉसेस बुक करने को मिलते हैं। तो हम अपनी पोजीशन को, अपने ऑप्शंस को हेज कैसे करके रखें, सो, उसी के लिए मैं एक ऑप्शन स्ट्रैटेजी आपके साथ शेयर करने वाला हूं जो I think आप लोगों को बहुत अच्छी लगेगी। एंड वहां पर आपका जो लॉस है, जो आप नेकेड कॉल ऑप्शन बाय या सेल करते हैं, वहां पर आपका रिस्क लिमिटेड हो जाएगा। यस गाइस, एंड मैं आप लोग के माइंड में ज़्यादातर ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर अगर आप सेलिंग के लिए दे रहे हैं कि अगर आप सेल करने के लिए दे रहे हैं कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन, तो हम कर ही नहीं पाएंगे, हमारी तो बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार की इन्वेस्टमेंट और सेल करने में तो पूरा फ्यूचर जितना मार्जिन जाता है, तो हम किस तरीके से काम करें। सो don't worry, मैं एक ऐसी स्ट्रैटेजी आपके सामने पुट करने वाला हूं जो I personally think कि थर्टी थाउजेंड के अंदर अंदर वो आपको स्ट्रैटेजी मिल जाएगी या थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास आपको मिल जाएगी। So let me start and हम लोग मिलते हैं वीडियो के एंड में। I hope अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर आप स्टॉक्स रिलेटेड भी ऑप्शन स्ट्रैटेजीज चाहते हैं मेरे से, अगर आप चाहते हैं कि मैं पर्टिकुलर अप्रैल सीरीज के लिए जो स्टॉक्स पे मैं डिसीजन ले रहा हूं अपने ट्रेडिंग के लिए, अगर वो आप चाहते हैं तो definitely do comment on this video. और अगर इस वीडियो में थाउजेंड लाइक्स आते हैं so definitely I am gonna make that video very very soon within two to three days. So let's start and हम लोग मिलते हैं वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग इस ऑप्शन स्ट्रैटेजी को वर्क करके चल सकते हैं, क्या निफ्टी में इंप्लीमेंट करें, बैंक निफ्टी में इंप्लीमेंट करें या दोनों में कर सकते हैं। तो सबसे पहले चार्ट्स की स्टडी करेंगे एंड फिर हम लोग नोट्स पे चलेंगे। नोट्स पे मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप स्ट्रैटेजी पे वर्क कर सकते हो, कितना मार्जिन, कितना फंड्स आप लोगों को नीडेड है, कितना मैक्सिमम प्रॉफिट आपको मिल सकता है, मैक्सिमम लॉस आप कितना अकर कर सकते हो, तो सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी इस वीडियो के अंदर। So please do follow this video and पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले चार्ट एनालिसिस, क्योंकि बिना ऑप्शन चार्ट एनालिसिस के, टेक्निकल एनालिसिस के हम लोग ऑप्शन स्ट्रैटेजीज को इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने सबसे पहले ओपन करा हुआ है निफ्टी का and let me open four hour time frame. जब मैं four hours time frame open कर रहा हूं तो एज you can see सबसे पहले मैं ड्रॉ करके दिखाता हूं आप लोगों को। ओके, सो यहाँ पर हम लोग कुछ टेक्निकल टूल्स को फॉलो करते हैं, प्राइस एक्शन को फॉलो करते हुए हम लोग ड्रॉ करते हैं। एंड I think This is looking good, ठीक है। अ, यहाँ पर अगर आप देखेंगे आज के ट्रेडिंग सेशन के अंदर क्या हुआ, तो आप देख सकते थे कि दोनों टाइम हम लोगों ने 4 आवर टाइम फ्रेम के अंदर हॉल्ट कैंडल देखी है। और यानी कि अगर हम लोग बात करें on a daily time frame, अगर मैं आप लोगों को डेली टाइम फ्रेम पे भी लेकर चलता हूं तो भी आप देख सकते हैं कि एक डोजी कैंडल हमें बनते हुए देखने को मिली है। सो ये एक इंडिसीजन कैंडल है, एक इंडिसाइसिव कैंडल है। So what we have to do, we have to follow the price action. And उसके लिए अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक चीज़ बहुत क्लियरली दिख रही होगी, as you can see it here, आपको यहाँ पर बहुत क्लियर वे में दिख रहा होगा कि एक बढ़िया सा शार्प फॉल हमें देखने को मिला एट फ्रॉम दिस लेवल। इसी लेवल से ये बाउंस करा एंड ऊपर गया, दोबारा नीचे आया and it formed an A B equals to C D pattern which is a reversal pattern. Okay, उसके बाद यहाँ पर एक ने इसने एक बुलिश हैमर कैंडल डेवलप करी है, उसके बाद हॉल्ट करा है 4 आवर टाइम फ्रेम पे and it gave a breakout today on Nifty. Nifty में ब्रेकआउट देने के बाद फर्स्ट टाइम हॉल्ट करा, सेकंड टाइम हॉल्ट करा और क्लोजिंग भी हमें इसी टाइम पे देखने को मिली है। सो नाउ, uh, जिस तरीके से निफ्टी की अगर मैं बात करूं तो निफ्टी मुझे ज़्यादा बढ़िया नहीं दिख रहा है अकॉर्डिंग टू अगर हम बैंक निफ्टी को चेक करें, बिकॉज 4 घंटे के अंदर, 6 घंटे के अंदर अंदर जब तक मार्केट ओपन थी, हम लोगों ने देखा कि जो इसकी क्लोजिंग हुई है वो कुछ इस तरीके की ही हुई है। सो आई डोंट थिंक कि यहाँ पर एक बढ़िया मोमेंटम हम लोग कल कैच कर पाएंगे विद इन 2 डेज, क्योंकि 2 दिन बचे एक्सपायरी के लिए, वेडनेसडे एंड थर्सडे को एक्सपायरी है। सो हमें किस तरीके से वर्क करना है वो सारी चीज़ें हम लोग डिसीजन बेस्ड लेकर चलेंगे, ठीक है। तो आई डोंट थिंक कि निफ्टी में ज़्यादा हमें कुछ करने की ज़रूरत है। So let's move to bank Nifty. तो वीडियो को थोड़ा सिंपल ही रखेंगे, ठीक है। बैंक निफ्टी में चेक करते हैं कि किस तरीके से वर्क हो रहा है। Okay, so let me first of all open a daily time frame. Daily time frame पे अगर जब मैं ओपन करता हूं, as you can see it here, एक सिंपल डाउन ट्रेंड चैनल के अंदर ये काम कर रहा है। आप क्लियर बेसिस पे देख सकते हैं एक सिंपल डाउन ट्रेंड चैनल के अंदर ये काम कर रहा है एंड एग्जैक्ट अपने बॉटम को, एग्जैक्ट अपने सपोर्ट को टेस्ट करके एंड गैप को फिल करके ये स्टॉक, ये इंडेक्स ऊपर जाना स्टार्ट कर रहा है। uh, अगर मैं इसका 1 आवर का टाइम फ्रेम ओपन करता हूं, सो लेट्स चेक कि इसका बॉटम किस तरीके से बना है, ठीक है। Let's analyse this. Okay, so यहां पर आप लोगों को क्लियर बेसिस में दिख रहा होगा कि ये particular stock is continuously making lower lows and lower highs. आप देख सकते हैं नीचे आया स्टॉक एंड इट मूव्ड अप, दोबारा नीचे आया, दोबारा ऊपर गया and continuously it's making lower lows and lower highs. उसके बाद क्या हुआ, द स्टॉक मूव्ड अप, ये अपने प्रीवियस हाई को क्रॉस नहीं कर पाया, दोबारा नीचे आया, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा, यानी कि इट्स द फर्स्ट साइन कि यहाँ पर एक रिवर्सल हम देखने को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। It formed a double bottom type of scenario and इसी लेवल से इसने ब्रेकआउट दिया और उसके ऊपर जाके क्लोजिंग दिया, which is a good sign. Okay, so right now जो इसकी क्लोजिंग है अराउंड 34,180 190 के आसपास की क्लोजिंग है। So we have to wait for this particular index to close above 34,230 240 के आसपास, then only we can go for a buy. Okay, so let me show you very clearly as well. अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं इस लेवल से आपको दिख रहा है एंड यहाँ पर मल्टीपल बार हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर हॉल्ट करा है एंड हॉल्ट करने के बाद what we are seeing, हम लोगों को क्या दिख रहा है यहाँ पर कि इसने इस लेवल के ऊपर एक ब्रेकआउट दिया है एंड उसके ऊपर एक क्लोजिंग दिया है, which is a good sign. Okay, let me zoom this particular index and आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं इस पर्टिकुलर जोन के ऊपर जो पहले हमारे लिए एक सपोर्ट का काम कर रहा था और जब वो ब्रेक करा दैट सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस। अब रेजिस्टेंस को ब्रेक करके वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है। सो आई थिंक कि थोड़ा सा ऊपर जाएगा, एक बार नीचे रीटेस्ट करेगा, फिर क्या होगा, फिर वो रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट हो जाएगा and eventually it moved up. Okay, so for that आप देख सकते हैं जो एक कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड हमें देखने को मिला। Let's use Fibonacci and Fibonacci के अकॉर्डिंग चेक करते हैं कि कितनी ज्यादा अपसाइड है कि ये एक्सपायरी तक जा सकता है, बिकॉज दो दिन है, ये पाँच सौ रुपए की मूवमेंट भी दे सकता है लगातार दो दो दिन में, तो हजार रुपए मिनिमम टू मिनिमम जा सकता है। Okay, maximum we can expect कि हजार रुपए दो दिन में रैली दे सकता है। So let me open and I think कि fifty percent Fibonacci ratio is good and sixty one percent is good कि यहाँ तक पर्टिकुलर स्टॉक जा सकता है। Okay, so let me remove the Fibonacci to get a clear picture. यहाँ पर अब हम लोगों को इस तरीके से देखने को लग रहा है कि दो टारगेट्स हमारे सामने आ रहे हैं, thirty five thousand three hundred का एंड thirty four thousand nine hundred का। ओके, सो ये थ्री हंड्रेड रुपीज की एक रेंज है, तो हमें लगता है कि यहाँ तक पॉसिबल है कि स्टॉक पहुंच सकता है। ओके, विद इन टू डेज अगर ये इसी लेवल के आसपास क्लोज करता है थर्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड या इन लेवल्स के आसपास, so we are gonna face a loss. हमें लॉस हो सकता है, ज़्यादा नहीं होगा, डेफिनेटली कम होगा क्योंकि हम लोगों ने एक हेजिंग कर रखी है, बट यहाँ पर लॉसेज हो सकते हैं। So you have to be perfectly clear, do your own analysis as well. आपको परफेक्टली क्लियर होना चाहिए कि आपका स्टॉक, आपका इंडेक्स कहाँ तक जा सकता है एक्सपायरी पे और वहीं तक ही उसे जाना चाहिए या फिर उसके आसपास भी जाना चाहिए। सो आई थिंक कि थर्टी फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड से लेके थर्टी फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास तक जा सकता है। ओके, और क्लोजिंग हम लोगों ने बोला है बाय एंट्री इस ऑप्शन हेजिंग की हम लोग कब कर सकते हैं, जब thirty four thousand two twenty two thirty के ऊपर ये सस्टेन करता है विद इन फाइव मिनट्स, अगर पांच मिनट भी सस्टेन करता है, it's a good idea, we can go for a buy. Okay, so it's created a double bottom, it's in a downtrend channel at its support level और इसने अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस को ब्रेक करा, तो आई थिंक कि bank Nifty it's a good, जहां पर हम लोग एक ऑप्शन स्ट्रैटेजी लेकर चल सकते हैं on expiry day within of Thursday, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ मार्च को है। चलिए okay, so let's start with option chain. Option chain पे मैं एनएसई की डाटा पे आ चुका हूं एंड मैंने बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन को स्टार्ट कर दिया है एंड आई थिंक कि थर्टी फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड से लेके thirty four thousand, thirty five thousand two hundred, अगर मैं एक मिड पॉइंट फाइंड करूं तो थर्टी फाइव थाउजेंड फिफ्टी के आसपास बैठता है। So let's take it simple, very simple. So मैं थर्टी फाइव थाउजेंड मान के चलता हूं कि वहां तक पॉसिबल है कि एक्सपायरी हो सकती है या उसके ऊपर या नीचे आसपास हो सकती है। ओके, इतना एजम्पशन हम लोग लेकर चल सकते हैं।
बट वी थिंक कि मार्केट एक बुलिश है, दोनों दिन बहुत बढ़िया रैली देखने को मिलेगी कि बिकॉज 800 पॉइंट, 800 पॉइंट्स की रैली, अ, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो we are extremely bullish on the market. I think कि मार्केट ऊपर जा सकती है। ओके, सो ऑप्शन चेन मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब हम लोग एक बार नोट्स पे चलेंगे एंड यहाँ पर सारा का सारा डाटा लेकर चलेंगे। Okay, so let me open, first of all let me write everything so आप लोगों को क्लियर हो जाए, ठीक है। सो हम लोग जो भी बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं बैंक निफ्टी के बारे में, क्योंकि हम लोग जो स्ट्रैटेजी ले रहे हैं वो बैंक निफ्टी के ऊपर ही ले रहे हैं। So let me type bank Nifty. Okay, so bank Nifty में वी आर बुलिश। सो हम लोग बुलिश स्ट्रैटेजी के ऊपर इंप्लीमेंट कर रहे हैं, जिस स्ट्रैटेजी का मैं नाम आप लोगों को बता देता हूँ, that is bull call spread. Okay, it's a bull call spread and, uh, I think आप लोगों ने, ज्यादातर लोगों ने सुना भी होगा और इंप्लीमेंट भी करते होंगे on a daily basis, but I think जिन लोगों ने नहीं सुना उनके लिए फर्स्ट टाइम होगा और आप लोगों को स्ट्रैटेजी बहुत पसंद आने वाली है। सो बुल कॉल स्प्रेड के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। सबसे पहले हम लोगों ने पता लगाया कि 34,200 के ऊपर ही हम लोग बाय कर सकते हैं, ठीक है। अगर इसके ऊपर जाता है then only we can go for a buy. So I think अगर ऑप्शन चेन की बात करूँ तो ये एक एटीएम है, एट द मनी है, ज्यादातर लोगों को पता होगा ऑप्शन के बारे में। सो ये एट द मनी है एंड आई थिंक कि स्टॉक कहाँ तक जा सकता है, इंडेक्स 35,000 तक तो जा ही सकता है। So I think that should be a target and which is an OTM, जो कि एक out of the money call option है, ठीक है। अगर हम in the money call options के थोड़े बहुत एग्जाम्पल देखें तो इन द मनी के हो जाएंगे 34,100, 34,000, 33,900 के, ठीक है। तो ये सारे इन द मनी है। ओके, सो अब हम लोग किस तरीके से वर्क कर सकते हैं, अ, हम लोग एक बुल कॉल रेशियो स्प्रेड, अ, एक बुल, बुल कॉल स्प्रेड बना रहे हैं जिसपे हम लोग एक इन द मनी की कॉल ऑप्शन को बाय करते हैं और एक आउट ऑफ द मनी की कॉल ऑप्शन को सेल करते हैं। ओके, इन द मनी के एग्जांपल्स मैंने आपको दे दिया, आउट ऑफ द मनी हम लोगों ने डिसाइड कर लिया था कि कहां तक जा सकता है। So out of the money को कैसे सिलेक्ट करा जाता है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इफ यू थिंक दैट, uh, कि एक लेवल तक वो पर्टिकुलर स्टॉक पहुंच सकता है, अगर आप 100 रुपए में कोई शेयर बाय कर रहे हो और आपको लगता है कि वो एक्सपायरी तक 120 रुपए तक पहुंच सकता है या उसके ऊपर जा सकता है, मिनिमम टू मिनिमम 120 रुपए तक पहुंच सकता है। So what you can do, वो एक out of the money call हो गई, आप उसी को सेल कर सकते हैं और वही आपका बुल कॉल स्प्रेड बन जाता है। So let's move to our option chain. Option chain पे अगर मैं देखूं तो इन द मनी सबसे पहले बोला गया कि हमें इन द मनी की कॉल ऑप्शन को बाय करना है। So 34,200 is our ATM, so in the money होगा 34,100। सो 34,100 का जो भी एलटीपी चल रहा है, last traded price, that is 470 rupees.
ओके, सो हम लोग लिख लेते हैं एक एक करके, सो हम लोग कंफ्यूज ना होए। सो 34,100 का जो कॉल ऑप्शन है of bank Nifty, it's trading at 470 rupees, अगर हम लोग एवरेज मान के चले 470 रुपीज़ पे। And out of the money का अगर मैं 35,000 का कॉल ऑप्शन लेता हूँ, सो आई थिंक वो चल रहा है 103 रुपीज़ के आसपास। Okay, so let me type that again also. 35,000 का जो कॉल ऑप्शन चल रहा है वो चल रहा है 100 रुपीज़ पे। ओके, सो आपने क्या करा, आपने 34,100 का कॉल ऑप्शन बाय करा, 35,000 का कॉल ऑप्शन आपने सेल करा है, ठीक है। सो अब आप लोगों को लग रहा होगा कि आपने सेल करा है किसी भी ऑप्शन को तो आप लोगों को ज़्यादा मार्जिन देना पड़ेगा, आप लोगों की इन्वेस्टमेंट इतनी ज़्यादा नहीं है, आपकी 30,000 से कम ही है, तो आप लोग किस तरीके से ट्रेड कर पाओगे। So let me tell you, यहाँ पर बहुत ईजी है और आपका जो बेसिकली मार्जिन जाने वाला है, let me tell you that is 29,000 to 30,000। Yes, within 30,000, under 30,000 you can buy this both option trade. You can buy as well as you can sell within 30,000 of your funds. आपके पास मार्जिन अवेलेबल होना चाहिए 30,000 का। ओके, चलिए लेट्स अज्यूम अगर आप सिर्फ 34,100 का कॉल ऑप्शन ही बाय करते हैं एंड बाय चांस अगर हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि वो थोड़ा सा नीचे चले जाता है या वो थोड़ा ऊपर नहीं जा पाता है, एक रेंज बाउंड के अंदर मार्केट हो जाती है, मार्केट वॉलेटाइल हो जाती है। सो, जो भी आपने इन्वेस्ट करा होगा, अगर लेट्स से कि 470 का प्राइस है एंड 25 का लॉट है, अगर आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे so I think it comed around 13,000 के आसपास तक का ये आपका बैठेगा, ठीक है, 15,000 से 13,000 के आसपास आपकी इन्वेस्टमेंट बैठेगी। बट अगर बाय चांस ये 34,100 के नीचे क्लोज होता है सो आपके पूरी की पूरी इन्वेस्टमेंट जीरो हो सकती है। यस, तो हम लोग एक हेजिंग करके चल रहे हैं कि बाय चांस अगर हमारे डिसीजन के अकॉर्डिंग नहीं चला तो हमारा जो लॉस हो वो लिमिटेड हो, 15,000 का तक का हमें लॉस ना हो, हमें थोड़ा कम लॉस हो। ओके, सो हमने क्या करा, हमने प्लस करा, हमने डेबिट करा, क्योंकि हम लोग बाय कर रहे हैं तो हम लोग किसी को सेल कर रहे हैं, मतलब हम लोग अगर बाय कर रहे हैं तो हम किसी को दे रहे हैं, तो 470 रुपीस हमारी जेब से पैसा जा रहा है, तो 470 रुपीस मैंने माइनस करा एंड 100 रुपीज़ जब मैं किसी चीज़ को सेल कर रहा हूँ तो मेरे पास क्रेडिट आ रहा है, ठीक है, तो 100 रुपीज़ क्रेडिट करा, तो यानी कि जो मेरी टोटल कॉस्ट बनी है वो 370 इंटू 25 जो कि लॉट साइज है वो बैठा है, जो कि अराउंड अगर मैं मान के चलूँ तो, अ, 10,000 के आसपास तक का है इन्वेस्टमेंट जो आप कर सकते हैं। बट यस, 10,000 तक का लॉस है, ये लिमिटेड मैक्सिमम लॉस है जो आप फेस कर सकते हो, इससे ज़्यादा आपको लॉस इनकर नहीं होगा इस पूरी स्ट्रैटेजी में, अगर वो स्टॉक कितना भी नीचे चले जाए और वो स्टॉक कितना भी ऊपर चले जाए। Okay, but you have to be careful. ये नहीं है कि बहुत नीचे जा रहा है मैं तब भी होल्ड कर रहा हूँ, बहुत ऊपर जा रहा है मैं तब भी होल्ड कर रहा हूँ। मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आपको वर्क करना है। ओके, सो, यहाँ तक था। अगर मैं मैक्सिमम टारगेट की बात करूँ कि मैक्सिमम टारगेट आपको कितना ज़्यादा अचीव हो सकता है, so I think that should be around thirteen thousand के आसपास, थर्टीन थाउजेंड के आसपास तक का आपको टारगेट अचीव हो सकता है और नाइन थाउजेंड के आसपास तक की आपकी कॉस्ट बैठ रही है। सो आई थिंक कि अगर मैं रिस्क टू रिवॉर्ड की बात करूं तो one is to three point five के आसपास तक का आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो बैठ रहा है, which is good. I think दो दिन की ऑप्शन एक्सपायरी है, इतना तो हम लोग कर सकते हैं। ओके, और रिस्क भी मैनेज मिनिमाइज हो रहा है। सो, मैं आप लोगों को दोबारा रिपीट करके बता देता हूं, आपका जो मार्जिन अवेलेबल होगा that is below thirty thousand, thirty thousand के अंदर अंदर आप कर सकते हैं। बट किस तरीके से करना है लेट मी एक्सप्लेन यू, वरना आप लोगों का लॉस इंकर हो सकते हो और आप बाय भी ना कर पाओ। Okay, so let me explain. अब जो ये स्ट्रैटेजी हम लोगों ने बनाई है तो हम लोगों ने एक कॉल ऑप्शन को बाय करा है, ठीक है, और हम लोगों ने एक कॉल ऑप्शन को सेल करा है। सो, जब आप लोग अपने कोई भी टर्मिनल पे जाएंगे, कोई भी ब्रोकिंग फर्म में जाएंगे, आप जो भी सिस्टम यूज करते हैं, अगर आप ट्रेड स्टार्ट करते हैं, इसमें ट्रेड एंटर करना स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले आपको बाय करना होगा। आप बाय करेंगे कॉल ऑप्शन को, उसी के बाद आप लोग सेल कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं पहले सेल कर देता हूं उसके बाद मैं बाय कर लूंगा। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको पूरा फ्यूचर जितना मार्जिन प्रोवाइड होगा आपको देना पड़ेगा। तो ये तभी वर्क करेगा जब से पहले आप बाय करेंगे किसी भी ऑप्शन को, उसके बाद ही उसे सेल कर सकेंगे। ओके, सो आपको सबसे पहले thirty four thousand one hundred का कॉल ऑप्शन बाय करना है, उसी के बाद एग्जैक्ट विद इन मिनट के अंदर अंदर आपको थर्टी फाइव थाउजेंड का कॉल ऑप्शन को सेल करके भी चलना होगा, ज्यादा देरी नहीं कर सकते। और ये भी नहीं आपको बाद में गलती करनी है कि अगर मुझे किसी में बढ़िया प्रॉफिट दिख रहा है, किसी में लॉस दिख रहा है, तो मैं लॉस वाले को काट देता हूं और मैं प्रॉफिट वाले को होल्ड करे रखता हूं, या मैं प्रॉफिट वाले को काट देता हूं या मैं लॉस वाले को होल्ड करे रखता हूं। आप एंटर दोनों साथ में कर रहे हैं तो आपको एग्जिट भी दोनों को साथ में ही करना पड़ेगा, वरना मार्जिन की वजह से आपको ज्यादा से ज्यादा पैसे पे करने पड़ सकते हैं। ओके, सो साथ में पहले बाय करना है, फिर सेल करना है, उसके बाद दोनों को आप एग्जिट कर सकते हैं साथ में। ओके, अब एग्जिट कब करना है, आपने तो बता दिया कि बाय करना है, बट एग्जिट कब करना है let me tell you. Okay, आपको एग्जिट करना है जब ये पर्टिकुलर स्टॉक अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास होगा। अगर ये थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास होने लगेगा तो you gonna get a very good profit. आप लोगों को, आपको अराउंड टेन थाउजेंड तक का प्रॉफिट आराम से मिल रहा होगा। ठीक है, सो थर्टी फाइव थाउजेंड का अगर मैं बात करके चलता हूँ, थर्टी फाइव थाउजेंड से thirty five thousand one hundred, one fifty के आसपास अगर रहता है, so you can exit your position, but thirty five thousand one hundred के ऊपर जाएगा सो आप बाय मत करिएगा, बिकॉज आपने जो भी कॉल ऑप्शन सेल करी हुई है वो इन द मनी हो जाएगी और उसके प्रीमियम बहुत तेजी से इंक्रीज कर सकते हैं एंड वो आपको इनडेफिनेट लॉस देकर जा सकती है। तो ये चीज से आपको बचनी होगी। थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास, मतलब थर्टी फाइव थाउजेंड से लेकर थर्टी फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड के आसपास you can book your profit and I think आपको दस से बारह हजार के आसपास का प्रॉफिट मिल जाएगा। तो अगर हम बात करें दो चीजों की, देखिए एक तो होती है एक्सपायरी डेट और एक होती है टारगेट डेट। दो दिन हमारे पास बचे, अगर कल के कल ही थर्टी फाइव थाउजेंड पहुंच जाता है, सो आई डोंट थिंक कि हमारा जो भी ये प्रॉफिट है टेन थाउजेंड का वो हमें मिलेगा अराउंड, मुझे लगता है कि चार से पांच हज़ार का प्रॉफिट मिल जाएगा। अब आप बोल रहे हो कि सर थर्टी फाइव थाउजेंड का टारगेट था तो वहां पर हमें दस हज़ार का प्रॉफिट आप बता रहे हो, यहां पर हमें पांच हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है, क्यों? देखिए दो चीजें होती हैं, आपने ऑप्शन को सेल करा है, यानी कि अगर आपने थर्टी फाइव थाउजेंड का कॉल ऑप्शन सेल करा हुआ है, ठीक है, अगर वो थर्टी फाइव थाउजेंड का कॉल ऑप्शन आप देखते हो कि एक्सपायरी तक आता है, आप देखते हो कि जब एक्सपायरी होने वाली है और वो थर्टी फाइव थाउजेंड को टेस्ट करता है बैंक निफ्टी, तो वो जो सौ रुपये आपने पे करा है, जो सौ रुपये आपको मिला है, क्रेडिट हुआ है, वो पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा और वो आपकी जेब में आ जाएगा। बट अगर आप देखोगे वो कल के कल ही अचीव हो जाएगा तो आप देखोगे कि वो सौ रुपये का डेढ़ सौ रुपये या दो सौ रुपये भी हो सकता है। और जनरली हमारे जो कॉल ऑप्शन हमने बाय करा वो भी इंक्रीज करेगा, वो भी वहां से डबल हो चुका होगा जब तक वो थर्टी फाइव थाउजेंड रीच करेगा, डबल से भी ऊपर हो जाएगा, अराउंड सिक्स हंड्रेड पॉइंट्स गेन कर चुका होगा वो अपने करंट फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी के लेवल से। बट आपको ये बात समझनी है, दो तरीके से हमें प्रॉफिट हो सकता है। मेरा जो डिसीजन है कि एक्सपायरी तक हम लोग यहाँ से आठ सौ पॉइंट तक की मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर ये कल के कल आना स्टार्ट होती है तो आई विल सजेस्ट यू कि आप अपना प्रॉफिट बुक कर लेना, ठीक है, वेट मत करना कि मैं एक्सपायरी तक रुकूंगा। हमारा टारगेट है थर्टी फाइव थाउजेंड का, थर्टी फाइव थाउजेंड अगर कल आ जाता है तो कम प्रॉफिट के साथ निकली, अगर एक्सपायरी में आ जाता है तो जितना प्रॉफिट आपको बोला गया उतना का उतना प्रॉफिट आपको मिल जाएगा। बट अगर आपको लॉस होना स्टार्ट होता है, मतलब अगर वो नीचे आना स्टार्ट होता है, तो आपको एग्जिट कब करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मैंने आपको मैक्सिमम लॉस बता दिया कि आपका नाइन्टी टू हंड्रेड तक का लॉस है, मैक्सिमम लॉस उससे ज्यादा नहीं होगा कि वो थर्टी थ्री थाउजेंड तक भी चले जाए। ओके, सो मैं आपको तब भी बता देता हूँ, अगर ये थर्टी थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे आ जाता है, थर्टी थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे आ जाता है, यानी कि फाइव हंड्रेड पॉइंट्स का एक फॉल हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं। So you have to exit your position, और अगर वहां से आपको निकल जाना होगा, ठीक है। जो सौ रुपये का प्रीमियम होगा अराउंड जो आपको क्रेडिट हुआ है वो तो पूरा जीरो हो जाएगा, वो सौ रुपये तो आपको पूरे मिल जाएंगे। बट जो साढ़े चार सौ रुपये आपने पे कर रखा है, जो भी आपने कॉल ऑप्शन बाय कर रखा है, वो अराउंड सौ रुपये तक का आ जाएगा, ठीक है। तो आराम से आपको ढाई सौ रुपये का लॉस हो सकता है, इंटू ट्वेंटी फाइव करेंगे तो अराउंड आपको साढ़े पाँच हज़ार से छः हज़ार तक का लॉस हो सकता है, ठीक है, जो कि एक मिनिमम लॉस है। अगर thirty five thousand seven hundred के आसपास आ रहा होगा so you have to book your losses. अगर थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास आ रहा होगा you have to book your profits. Okay, so ये थी हमारी स्ट्रैटेजी, प्लीज नोट दैट. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि अगर आप स्टॉक्स से रिलेटेड भी ऑप्शन स्ट्रैटेजीज चाहते हैं, मेरे पास बहुत सारे स्टॉक्स से रिलेटेड ऑप्शन स्ट्रैटेजीज है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। So please do let me know. अगर थाउजेंड लाइक्स आते हैं so definitely I am gonna make a video on that as well. तो चलिए, आई थिंक मैंने आप लोगों को सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया होगा। हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो पे। अगली वीडियो आ जाएगी आज रात को नौ बजे, जो कि मैं डेली बेसिस पे अपलोड करता हूँ। पांच स्टॉक्स जो आप लोग कल के ट्रेडिंग सेशन के अंदर बाय करके चल सकते हैं।
सो तब तक के लिए अप टू डेट रहिएगा, मार्केट पे ध्यान दीजिएगा, कुछ नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन पढ़ना स्टार्ट करिए। ऑप्शन अगर आपको नहीं पता कि बुल कॉल स्प्रेड क्या है तो please do study bull call spread. बहुत सारी यूट्यूब वीडियोस होंगी या अगर आपने इंटरनेट पे भी आपको मिल जाएगा। So please let let me know. अगर आप मेरे से चाहते हैं कि मैं आपको एक्सप्लेन करूं तो मैं वहां पर भी वीडियो बना दूंगा कुछ टाइम पे, बट तब तक के लिए बाय बाय।